गुड मॉर्निंग क्लास आज सेकेंड लेक्चर में हम बात करेंगे axis of symmetry in ethene. Ethene में अगर हम एक्सिस ऑफ सिमेट्री देखेंगे तो देखिए ये एथीन का मॉलिक्यूल है। ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, ये हाइड्रोजन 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 हाइड्रोजन। अगर हम इसमें एक्सिस ऑफ सिमेट्री देखें तो एक सीओ एक एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री अगर हम पास करें तो ये ऐसे हो जाएगा, ठीक है। ये हाइड्रोजन यहाँ से पास होगा और ये वाला हाइड्रोजन यहाँ से पास होगा, ठीक। एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री आपकी ये हो गई जिसको हम बोलेंगे सी टू, ठीक है। यहाँ पे ये वाला जब हम पास करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, C two axis of symmetry. एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री हम यहाँ से पास करते हैं, जब हम यहाँ से पास करेंगे तो ये ऐसे रोटेट हो जाएगा, ठीक है। एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री जब हम यहाँ से पास करेंगे, यहाँ से इस वाले पार्ट से, तो ये क्या होगा, या दिख रहा है आपको, इस वाले पार्ट से जब हम पास करेंगे तो ये रोटेट होके ऐसे आ जाएगा, ठीक है। और एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री हम यहाँ से पास करेंगे तो ये मॉलिक्यूल ऐसे रोटेट हो जाएगा, ठीक है। तो ओवरऑल इसमें हमें कितने तरह की एक्सिस ऑफ सिमेट्री दिख रही है, तीन तरह की। देखिए ये वाला, ये वाला मॉलिक्यूल है, एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री हमने इससे पास किया, इसको रोटेट किया, ठीक है, C two axis of symmetry. एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री हमने ऊपर से डाला या हम नीचे से डालेंगे, ठीक है, तो ये इधर जाएगा और ये इधर आएगा। एक axis of, axis of symmetry हम यहाँ से पास कर रहे हैं, जब इधर से पास करेंगे तो ये इधर जाएगा और ये इधर आएगा। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, C two axis of symmetry present है, लेकिन अगर किसी मॉलिक्यूल में एक ही तरह का एक्सिस ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट होता है तो वही उसकी प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ सिमेट्री होती है। लेकिन अगर किसी मॉलिक्यूल में एक से ज़्यादा एक्सिस ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट होती है तो वहाँ पे हमें याद रखना पड़ता है, जो वहाँ पे हमें याद रखना है कि जो axis maximum number of atom से पास होंगी उन्हीं, उन्हीं को हम प्रिंसिपल एक्सेस बोलेंगे। जैसे ये वाला जो एक्सेस पास हो रहा है ये मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम से पास हो रहा है, इसलिए इसको हम प्रिंसिपल एक्सेस बोलेंगे। और जो मिनिमम नंबर ऑफ एक्सेस से पास होते हैं, बाकी इसके अलावा प्रिंसिपल के अलावा एक ही प्रिंसिपल एक्सेस होता है, इसके अलावा जितने भी एक्सेस होते हैं वो सब्सिडरी एक्सिस ऑफ सिमेट्री होती है। और एक चीज़ और, अगर किसी मॉलिक्यूल में C three axis of symmetry present है और C two axis of symmetry, दो तरह की सिमेट्री प्रेजेंट है, तो जिसमें नंबर ऑफ फोल्ड ज़्यादा हो, जैसे सी थ्री में नंबर ऑफ फोल्ड ज़्यादा है तो ये हमारी प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ सिमेट्री हो जाएगी, बाकी रेस्ट ऑफ जितने भी रहेंगे वो हमारे क्या होंगे, सब्सिडरी एक्सिस ऑफ सिमेट्री।
ठीक है, यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिख दी है। Axis of symmetry, principal axis of symmetry क्या होगा, which have maximum number of fold, if more than one axis of symmetry have same number fold, axis which is pass number of through maximum number of atom. Subsidiary जितना इसको छोड़ के जितने भी एक्सेस होंगे वो सब्सिडरी एक्सेस ऑफ सिमेट्री होंगे। अब आइए बात करते हैं बी एफ थ्री में। बी एफ थ्री मॉलिक्यूल का अगर हम देखें तो जैसे हमारे पास ये है बी एफ थ्री मॉलिक्यूल, ठीक, ये है, ये वाला स्ट्रक्चर हमारे पास, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, एक एक्सेस तो हम यहाँ से डालेंगे तो ये तीन फोल्ड में होगा, ठीक है। तो यहाँ से जब हम ऊपर से डाल रहे हैं, इस वाले से सीधा सीधा डालेंगे तो C three axis of symmetry होगी। लेकिन जब हम यहाँ से एक एक्सेस डालेंगे, ठीक है, तो ये क्या होगा, two fold axis of symmetry. ऐसे ही जब हम यहाँ से डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, two fold axis of symmetry, ठीक। ऐसे ही जब हम यहाँ से डालेंगे तो ये भी क्या हो जाएगा, two fold axis of symmetry. तो इस बी एफ थ्री में दो तरह के एक्सेस ऑफ सिमेट्री हैं, एक आपका C three axis of symmetry और एक आपका C two axis of symmetry. अभी हमने बताया था, अब हमें इसमें देखना है एक से ज़्यादा एक्सेस ऑफ सिमेट्री है तो इसमें प्रिंसिपल एक्सेस ऑफ सिमेट्री कौन सा हो जाएगा, जो नंबर ऑफ फोल्ड जिसमें ज़्यादा है। तो सी थ्री में नंबर ऑफ फोल्ड ज़्यादा है इसलिए ये हमारा प्रिंसिपल एक्सेस ऑफ सिमेट्री हो जाएगा। बाकी रेस्ट ऑफ हमारे क्या हो जाएंगे, सब्सिडरी एक्सेस ऑफ सिमेट्री। तो हम इसको कैसे लिखेंगे, सी थ्री कॉमा कितने सी, सी टू है, वन टू थ्री, तो इसको लिखेंगे three C two perpendicular C three. Okay, अब बात करते हैं निकिल टेट्रासाइनाइड की। तो इसका स्ट्रक्चर होता है, निकिल यहाँ पे हो जाएगा। निकिल टेट्रासाइनाइड का स्ट्रक्चर हम कुछ इस तरह से मानते हैं, ठीक है, स्क्वायर प्लेनर में है इसका स्ट्रक्चर, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बना है, ठीक है। तो ये है आपका, ये साइनाइड है, ये साइनाइड है, ये साइनाइड है और ये साइनाइड है। ऐसे ही ये साइनाइड, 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 बीच में निकिल है। अब होता क्या है, जब हम यहाँ से एक एक्सेस डालेंगे तो ये कितने फोल्ड में डिवाइड हो रहा है, फोर फोल्ड में, ठीक है। तो इसमें C four axis of symmetry present होगी। उसके बाद हम एक प्लेन यहाँ से डालेंगे, मतलब एक एक्सेस हम यहाँ से डालेंगे, ठीक है, ठीक है, एक एक्सेस हम यहाँ से डालेंगे, यहाँ से, ठीक है। तो ये हमें क्या मिलेगा, सी टू एक्सेस, और एक एक्सेस हम यहाँ से डाल सकते हैं, ये भी हमें क्या मिलेगा, सी टू एक्सेस। ऐसे ही यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब हम सीधा डालेंगे तो C four axis of symmetry मिलेगी। जब हम यहाँ से एक्सेस डालेंगे इस वाली लाइन से तो सी टू मिलेगा, और यहाँ से भी डालेंगे तो हम सी टू मिलेगा। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, सी फोर कॉमा कितने सी फोर होंगे, ये एक, एक, एक सी फोर आपका यहाँ से भी निकलेगा, ठीक है, सी टू, और एक सी टू आपका यहाँ से भी निकलेगा, C two. तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, C four comma four C two, one two three और four, four C two perpendicular C four. ऐसे ही आइए इसकी बात करते हैं हम। हमने क्या क्या लिया यहाँ पे, केटायन लिया है, फ्री रेडिकल लिया है और एनायन लिया है। हम किसी को भी एक ले, ले सकते हैं, ठीक है। केटायन क्या करेगा, जब ये रेजोनेंस में आएगा तो एक सर्कल बन जाएगा और बीच में केटायन आ जाएगा। ऐसे ही फ्री रेडिकल भी रेजोनेंस बन जाएगा, बीच में आ जाएगा, एनायन भी बीच में आ जाएगा आपका, ठीक है। तो अगर हम इसमें axis of symmetry देखें तो देखो ये पांच कॉर्नर्स हैं, ठीक है। पांचों कॉर्नर्स में अगर हम बीच में axis of symmetry डालेंगे तो हमें सी फाइव फोल्ड मिलेंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे सी फाइव फोल्ड लिख लिया। अब हम हर एक पे डालेंगे, जैसे ये वाला है, यहाँ पे डाल के देखते हैं, ठीक है। एक axis of symmetry हम यहाँ से पास कराएंगे, ठीक। एक axis of symmetry हम यहाँ से पास करा सकते हैं और एक axis of symmetry हम यहाँ से पास करा सकते हैं। तीन तो ये हो गए। एक axis of symmetry हम यहाँ से पास करा सकते हैं, एक axis of symmetry हम यहाँ से पास करा सकते हैं। तो ऊपर तो फाइव फोल्ड हो गए, तो हम इसको लिखेंगे सी फाइव कॉमा कितने सी टू निकल रहे हैं, one two three four then five, तो क्या हो जाएगा five C two perpendicular C five. ऐसे ही बेंजीन रिंग का है, बेंजीन रिंग में सिक्स कॉर्नर्स हैं तो six fold of axis of symmetry होगा, तो उसका हो जाएगा C six comma six C two perpendicular C six. Chlorobenzene का अगर हम देखें तो क्लोरोबेंजीन ये हमारी बेंजीन रिंग है, ऊपर सी एल है, इसमें हम एक एक्सेस डालेंगे, ठीक है, एक्सेस डालेंगे यहाँ से, यहाँ से इसका, यहाँ से एक्सेस इसका आएगा तो ये दो फोल्ड में डिवाइड होगा। तो इसमें कितना सी टू एक्सेस है, एक ही सी टू एक्सेस है, जिसे हम लिखेंगे C two axis of symmetry. Dichlorobenzene में, ऑर्थो डाइक्लोरोबेंजीन में यहाँ से भी हम सी टू, इसमें भी C two axis of symmetry present होगी, हम एक एक्सेस यहाँ से डालेंगे तो हमें C two axis of symmetry मिलेगी। ऐसे ही मेटा डाइक्लोरोबेंजीन में क्या है, दोनों मेटा पोजीशन पे क्लोरीन है। अब हम यहाँ से बीच से सी टू एक्सेस डालेंगे तो यहाँ पे भी C two axis of symmetry present होगी। इसकी बात करें पैराडाइक्लोरोबेंजीन की तो इसमें भी क्या होगा, C two axis of symmetry present होगी, लेकिन इसमें दो, एक तो C two axis of symmetry आपकी ये होगी और एक C two axis of symmetry आपकी ये हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, C two comma two C two perpendicular C two.
अब आइए बात करते हैं ortho meta trichlorobenzene. Ortho meta tri ortho meta trichlorobenzene की बात करें तो इसमें भी हमारा क्या होगा, देखिए यहाँ से हम एक एक्सेस डालेंगे तो C two axis of symmetry इसमें भी प्रेजेंट होगी। One comma three comma five trichlorobenzene में एक्सिस ऑफ सिमेट्री देखते हैं तो कुछ नहीं, सबसे पहले तो हम यहाँ से देखेंगे, ठीक है। जब हम यहाँ से देखेंगे, ठीक, यहाँ, यहाँ से एक्सिस ऑफ सिमेट्री नहीं जाएगी क्योंकि अब इक्वल नहीं है। अब हम क्या करेंगे, एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री यहाँ से डालेंगे सी टू, एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री यहाँ से डालेंगे और एक एक्सिस ऑफ सिमेट्री हम यहाँ से डालेंगे। तो टोटल हमें कितने सी टू मिल रहे हैं, थ्री सी टू। तो हम क्या लिख सकते हैं, C two comma three C two perpendicular C two. अगर हम फिनॉल की बात करें तो यहाँ पे हम कोई एक्सेस नहीं डाल सकते। हम अगर अमोन, एमीन की बात करें तो इसमें भी हम कोई एक्सेस नहीं डाल सकते, ठीक है। इसकी बात करें तो इसमें भी हम कोई एक्सेस, ना तो हम यहाँ से कोई एक्सेस डाल सकते हैं और ना ही हम यहाँ से एक्सेस डाल सकते हैं, तो इसमें कोई भी एक्सिस ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट नहीं है। ऐसे ही अगर हम इसकी बात करें मेथेन की, बेंजीन के ऊपर अगर मेथेन लगा हो, टॉयलिन जिसको बोलते हैं, इसकी बात करें तो इसमें भी कोई एक्सिस ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट नहीं है। लेकिन अगर हम सिंपली मेथेन की बात करें तो इसमें दो तरह की एक्सिस ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट होती है।